ब्रेक के बाद आपका एक बार फिर से स्वागत है और Point Blank में आज हमारे साथ हैं sunny देओल और bobby deol, यानी दो धर्मेंद्र पुत्र, और उनसे हम आज यही जानने की कोशिश कर रहे हैं कि ये दोनों स्टार पुत्र, स्टार सन्स आगे अपने बारे में क्या सोच रहे हैं, क्या आज के ज़माने में ये फिट बैठते हैं या नहीं। और दूसरी बड़ी बात जो हम इनसे जानने की कोशिश आज करेंगे वो ये है कि धर्मेंद्र अपने ज़माने में सुपरस्टार हुआ करते थे, धर्मेंद्र को यानी इनके पिता को क्या ये मानते हैं कि जिस मुकाम के वो हकदार थे वो उन्हें मिला या नहीं, ये भी एक सवाल आज हम इनसे पूछेंगे। bobby, आपकी जो फैमिली है उसके बारे में हमेशा ये कहा जाता है, चाहे आप हो चाहे sunny हो या धर्म जी, उस ज़माने में आप लोग पब्लिसिटी में ज़्यादा विश्वास, आप जो खालिस माल है उसमें ज़्यादा विश्वास करते थे। आपको ऐसा लगता है कि पीछे ऑल these years अगर आप वही हथकंडे जिसको मैं कहूँगा वो अगर आप ना लेते पहले तो और ज़्यादा सफलता मिल सकती थी आपको?
सी, जो आप कह रहे हैं वो सही भी है, लेकिन अगर देखा जाए कितनी फिल्में आती हैं जिसकी इतनी पब्लिसिटी होती है और चलती नहीं है, और कोई ऐसी फिल्में आती हैं जिसकी पब्लिसिटी इतनी की नहीं लेकिन वो सुपरहिट हो जाती हैं, तो उसका अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि आपको कितनी पब्लिसिटी करनी है। हाँ, लेकिन लोग आजकल की जो जनरेशन है वो इतनी यूज्ड टू हो गई है कि ट्विटर, फेसबुक, न्यूज़ में नीचे जो आते हैं कैप्शंस, उसको इतना देखते हैं कि उनकी ज़िंदगी वही है। उनके लिए ये है कि अगर आदमी के बारे में लिखा गया है या इंटरनेट पे तो वो आदमी इज़ समथिंग इंटरेस्टिंग। तो उस हिसाब से देखा जाए तो हाँ, ज़रूरी कि आजकल हमें उस तरह से अपने आप को प्रमोट करना चाहिए।
आपने कभी ये नहीं सोचा, जैसे आजकल मैं देख रहा हूँ बहुत सारे एक्टर्स हैं वो ट्विटर पर रहते हैं, वो जब घर से निकलते हैं तो ट्वीट करते हैं मैं घर से निकल गया हूँ, फिर स्टूडियो पहुँचते हैं स्टार्टेड शूटिंग, फिर घर पहुँचते हैं फिर बताते हैं प्लेइंग विद किड्स या जो भी है।
मैंने शुरू किया था पर उसमें मैंने लिखा था मैं ट्वीट से निकल गया हूँ, इसीलिए अभी हूँ नहीं इसमें।
<laughs> बट आपको लगता है इसका कुछ फ़ायदा होता है कि आप अपना सुबह से शाम तक का schedule?
देखिए उसके बारे में देखिए जैसे
I don't think, I think it's it's nuisance value actually.
I don't know,
जो करते हुए शुरू वो बाद में बंद कर देते, थक जाते हो खुद कि हमने क्यों लिख दिया कुछ। <laughs> क्योंकि उनके फॉलोअर्स जो होते हैं उनमें से कोई बदमाश तो निकलता ही है, वो उनके पीछे लग जाता है फिर।
बिल्कुल।
क्योंकि मैंने किसी से बातें करा था तो वो कह रहे थे यार एक पीछे पड़ गया है, उसका नाम कुछ था पता नहीं, और वो बुरा ही लिखेगा सबके बारे में, लेकिन लोग उसको amusing, it's amusement for them because they laugh at his comments.
हम्म, क्योंकि एक फैशन सा बन गया है कि किसके कितने फॉलोअर्स हैं और किसके बारे में कितना बज़ है। फिर अखबारों में भी जो आप ट्विटर पर लिख रहे हैं वो अखबारों में भी छप रहा है, वो चैनल्स पर भी आ रहा है।
नहीं खैर हम लगता नहीं हम हाँ वो करेंगे because we don't have the patience and the capacity and the desire to do such a thing.
Definitely we'll promote the film in every other way.
But और जो तरीके करेंगे पता चला आगे जाके वो तरीके ख़त्म हो गए, यही तरीका है तो शायद करना पड़े तब, अब तो नहीं लगता।
तब की बात तब देखेंगे।
लेकिन sunny, जैसी फिल्मों में हम हमने आपको देखा है और जैसी आपकी फिल्मों को लोगों ने बहुत सराहा था, एक वक्त था जब आपकी फिल्मों का इंतज़ार रहता था लोगों को। आपको ऐसा लगता है कि वो जो sunny मार्का जो फिल्में हुआ करती थी वो बननी बंद हो गई हैं, सिनेमा की भाषा बदल गई है, या मल्टीप्लेक्स जो कल्चर आया है अब जो ऐसी नई चॉकलेटी फिल्में बनती हैं जिसमें आप फिट नहीं बैठते या आप वैसा वाला सिनेमा करना नहीं चाहते?
देखिए मेरा मुझे पता भी नहीं चला, देखते देखते टाइम निकल भी गया और पता नहीं कब sunny sunny देओल बन गया, जिसका इमेज इतना बड़ा बन गया है कि हर पिक्चर में जनता चाहती है कि पता नहीं अभी ये करेगा अभी वो करेगा। तो वो एक हैंडीकैप ज़रूर है। और डेफिनेटली हमारा सिनेमा काफ़ी बदल चुका है और मल्टीप्लेक्सेस आ गए तो पिक्चरें बनाने किसके लिए बना रहे हैं वो रीज़न भी बदल गया है। बट अब मैं देख रहा हूँ कि वापस हम घूमकर वहीं आ रहे हैं जो हमारा पुराना सिनेमा था। ये नहीं कि पुरानी फिल्में, मेरा कहने का एन एंटरटेनर, क्योंकि to me cinema was always an entertainment.
Bobby, आपकी जब भी फिल्में आई हैं और ख़ास तौर पर जब जिस जिस फिल्म में आप दोनों ने साथ में काम किया है, उत्तर भारत के जो दर्शक हैं वो उन्होंने हमेशा आपको सपोर्ट किया है, वो जो हिंदी बेल्ट है उसने भी आपको हमेशा सपोर्ट किया। लेकिन ये जो फिल्म है इसको आप क्या मानते हैं, ये जो आज का जो युवा वर्ग है जो मल्टीप्लेक्स में जाता है वो भी इसको पसंद करेगा, या आपने एक सिंगल स्क्रीन थिएटर को ध्यान में रख के?
हमने जो फिल्म बनाई थी तो हमने कुछ ध्यान में नहीं रखा था। हमें बनानी थी एक कमर्शियल फिल्म, कॉमेडी, जिसमें कहानी भी है और ये नहीं कि इट्स फुल ऑफ गैग्स। और जब बनी फिल्म देखने के बाद में तो यही लगता है कि हर किस्म की ऑडियंस इसको देखेगी, मल्टीप्लेक्स वाले भी और सिंगल सिनेमा वाले भी, क्योंकि जिस जिस हिसाब से रिएक्शंस मिले हैं, जिस हिसाब से मैसेजेस आए हैं, वो सिर्फ मल्टीप्लेक्स वाले नहीं हैं, सब हर तरफ से आए हैं। तो उससे कॉन्फिडेंस बढ़ गया। और जो भी फ़ोन करते हैं, एसएमएस करते हैं, वो तो ऐसे बात करते हैं जैसे उनकी फिल्म है, कि वो इतना खुश हैं। आज तक कभी ऐसा रिएक्शन नहीं देखा मैंने। And makes you feel so nice and warm, because जो भी फ़ोन करता है उसकी आवाज़ में वार्मथ है और ऑनेस्टी, और दिल से चाहते हैं कि उनकी खुश हैं और उन पिक्चर चले।
चाहते हैं कि पिक्चर चले।
That's the difference.
कोई ऐसी फिल्म जिसमें धर्मेंद्र हो और sunny देओल हो और उस फिल्म में रोमांस भी हो, ये आप सोच सकते हैं? या कोई ऐसी फिल्म हो जिसमें जो sunny देओल हैं वो विलेन को मार मार कर नहीं बल्कि हंसा हंसा कर मारे, ये थोड़ी सी अजीब सी बात होगी। इस पर हम बात करेंगे sunny और bobby से इस छोटे से ब्रेक के बाद।